गमंड किस बात का महा कभी कालिदास बीच रास्ते में थे उनको बहुत जोर की प्यास लगी वहाँ एक पनिहारन पानी भर रही थी कालिदास बोले माते पानी पिला दीजिए आपका बड़ा पुन्ने होगा पनिहारन बोली बेटा मैं तुम्हें जानती नहीं अपना परिच इन्हें जाने में समय नहीं लगता सच बताओ कौन हो तुम इस जवाब से पराजित कालिदास आश्यरे चकित रहे गए कालिदास बोले मैं सेहन शील हूँ अब आप पानी पिला दीजिए पनिहारन ने कहा नहीं सेहन शील तो दो ही है पहली धरती जो पापी पुन्यात्मा सबका भोज सैती है उसकी छाती चीर कर बीजबो देने से भी अनाज के भंडार देती है दूसरे पेड जिनको पत्थर मारो फिर भी मीठे फल देते हैं तुम सेहन शील नहीं हो सकते सच बताओ कौन हो तुम कालिदास मूर्चा की इस्तिथी में आ गए और तर्क वितर्क से जला उठे कालिदास बोले मैं हटी हूँ पनिहारिन बोली फिर से जूट बोल रहे हो हटी तो दो ही है पहला नाखून और दूसरे केश कितना भी काटो बार बार निकलाते हैं सच कहो कौन हो तुम कालिदास अपने आपको अपमानित और पराजित हो चुके थे कालिदास न परवारी पंडित जो राजा को प्रसंद करने के लिए गलत बात पर भी तर्क करके उसको सही सिद्ध करने की चेश्टा करता है यह बात सुनने के बाद कालिदास कुछ बोल न सका और वह इस इस्थिती में ब्रद्ध महिला पनिहारन के पैर पर गिर पड़े और पानी पीने क की याचना में गिरगिराने लगे ब्रद्ध महिला ने कहा उठो वत्स आवाज सुनकर कालिदास ने उपर देखा तो साक्षात मा ता सरश्वती वहां खड़ी थी कालिदास पुनहै नतमस्तक हो गए मा ने कहा शिक्षा से ग्यान आता है ना कि एहंकार से तुने सिक्षा के बल पर प्राप्त मान और प्रतिष्ठा को ही अपनी उपलब्धी मान लिया और एहंकार कर वैठे इसलिए मुझे तुमारी आंके खोलने के लिए ये सब स्वांग करना पड़ा कालिदास को अपनी गलती समझ में आ गई और भर पेट पानी पी कर वे आगे चल पड़े किस बात का करते हो आप निर्वस्त्र आये थे और निर्वस्त्र ही जाएंगे आप कमजोर बनकर आये थे और कमजोर बनकर ही जाएंगे आप बिना धन संपदा के आये थे और इसके बिना ही जाएंगे आपका पहला इसनान भी आपने स्वैम नहीं किया और आपका अंतिम इ लिए बहुत ही सीमित समय हैं और हम मूल हीन बातों में बरबात कर रहे हैं इसलिए अभी से प्रभू की आराधना में लग जाईए दोस्तों वीडियो देखने के बाद वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें फिर मिलेंगे दोस्तों तब तक के लिए जैश् शीक्रिष्णा